नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको ब्लाउज़ में पैड लगाना सिखाऊंगी और ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। और ये देखिए, मैंने यहाँ पर प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की cutting करके रखी हुई है और सबसे पहले तो मैं इसके जो पार्ट्स हैं उन्हें जॉइन कर लूँगी। सिलाई कर लेनी है हमें यहाँ पर। और मैं शुरू से इसलिए आपको ये दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे समझ आ जाए कि अगर आपको पैड लगाना हो अपने ब्लाउज़ में तो आप किस तरीके से लगाओगे। तो ये देखिए मेन फैब्रिक है। मेन फैब्रिक के साथ मैंने अस्तर का फैब्रिक यहाँ पर कट करके stitching कर ली है और एक अस्तर का मैंने कपड़ा अलग से और कट करके रखा है। तो इसमें मेन जो है तीन कपड़े हमें ज़रूरत पड़ेगी। अगर जो हमारा मेन फैब्रिक होता है थोड़ा मोटा है तो एक ही कपड़े के साथ चल जाएगा, तो आपको अस्तर केवल एक ही कट करना है। और अगर थोड़ा पतला हो तो आपको अस्तर दो कट करने पड़ेंगे। तो ये मेन फैब्रिक थोड़ा पतला था इसलिए मैंने एक अस्तर तो इसी के साथ मैंने जॉइन किया हुआ है और एक अलग से कट किया हुआ है। ठीक है, तो ये सिलाई मैंने यहाँ पर इस तरह से कर ली है। और अगर आपके पास इंटरलॉक मशीन नहीं है तो आप किस तरीके से प्रिंसेस कट आसानी से बना सकते हैं वो भी मैं आपको सिखाने वाली हूँ आज इस वीडियो में। तो ये सिलाई है, इसे मैं बिल्कुल पक्की कर दूँगी। तो अब ये देखिए यहाँ पर मैंने एक और बिल्कुल इसी तरीके से कट करके अस्तर वाला फैब्रिक रखा हुआ है और इसे मैंने सिलाई करके जोड़ लिया है और हम पैड ऐसे रखेंगे और इस तरह से इसे सिल देंगे। तो ये होगा हमारा तरीका इसमें पैड लगाने का। और अब ये देखिए यहाँ पर ये हमारा जो कपड़ा है इसके साथ हमने अस्तर वाला कपड़ा इसके ऊपर रख लेंगे। आप ये चीज़ ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैंने तीन कपड़ों का यूज़ किया है। ठीक, अब चारों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे इसमें, इन दोनों को आपस में जॉइन कर लेंगे और यहाँ पर हम नेक वगैरह बना करके रेडी कर लेंगे। नेक किस तरह से बनाया मैंने उसकी मैंने पहले वीडियो अपलोड कर दी है, आपने नहीं देखी हो तो आप देख लेना और मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लेना। ठीक है, अब ये देखिए यहाँ पर तो सबसे पहले तो मैं जो ये सिलाई है ये हमारी निकले ना, क्योंकि इस पे प्रेशर पड़ता है तो अगर आपके पास इंटरलॉक मशीन नहीं है तो ये निकल सकती है। तो देखिए एक साइड मैंने बिल्कुल फिनिशिंग के साथ इस तरह से तैयार कर दिया है बिना इंटरलॉक मशीन के। तो आपको क्या करना है, और एक पट्टी लेनी है, जैसे हम नेक बनाते हैं बिल्कुल इसी तरीके से आपको ये रेडी करना है। तो और एक पट्टी लेकर के एक सिलाई आपको यहाँ पर लगानी है इसके ऊपर ऊपर। ये बहुत अच्छा तरीका है। बहुत लोग परेशान होते हैं कि इंटरलॉक मशीन नहीं है तो हम क्या करें, और आप प्रिंसेस कट बनाना चाहते हो तो आप ये वाला तरीका ज़रूर देखें करके, और बहुत ही कारगर तरीका है ये, मुझे बहुत अच्छा लगा और उन सब के लिए बेस्ट है जिनके पास इंटरलॉक मशीन नहीं है। तो जिसमें भी इस तरह से सिलाई निकलने का डर हो आपको कपड़े में, तो आप इस तरीके से इसे बना करके तैयार कर सकते हो। तो अब मैंने इस तरीके से सिलाई लगा ली है। अब ऐसे अंदर फोल्ड करके एक सिलाई हम यहाँ लगा लेंगे। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा ये आएगा और बिल्कुल भी टेंशन नहीं होगी आपको, उसकी सिलाई निकलने का बिल्कुल डर नहीं होगा। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से बन करके रेडी हो जाएगा। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना कि आपको ये तरीका कैसा लगा।
और वैसे तो हम अपने मेन मुद्दे पे आते हैं, ये पैड लगाने की जो वीडियो है वो है कब आप किस तरीके से लगाओगे, तो वो सिखाने वाली हूँ अब मैं आपको। तो ये देखिए, ये हमने रेडी कर लिया। अब इसके बाद बैक वाला नेक मैं इसके साथ बना करके रेडी कर लिया है पहले से, और ऊपर की साइड से मैं जॉइन कर दूँगी। तो ये कंधे हमें सबसे पहले इस तरीके से जोड़ लेने हैं। सिलाई से सिलाई मिला करके हम ऐसे रखेंगे, इसमें सिलाई लगा देंगे, ठीक है, और दोनों कंधे हम आपस में जॉइन कर लेंगे। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। अब रेगुलर वीडियोज़ आएंगी और मैं कोशिश करूँगी जल्द से जल्दी ही अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए पोस्ट करूँ। और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है। तो और अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो या मुझे इंस्टाग्राम पर आप मैसेज भी कर सकते हो, और मैं इंस्टाग्राम का लिंक दे दूँगी। बाकी Easy Stitching करके आप सर्च करोगे तो आप मेरा इंस्टाग्राम पेज आ जाएगा। आप वहाँ पर मुझे अपनी रिक्वेस्ट या आपका कोई भी आप चाहते हो मैं डिज़ाइनर ड्रेस बनाऊँ तो आप मुझे वहाँ पर बता सकते हो या फ़ोटो भी भेज सकते हो आप मुझे। तो अब तक तो मैं नहीं ज़्यादा stitching कर पा रही थी क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले ही बेबी हुआ है, तो इसलिए मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा था। तो पर अब मैं कोशिश करूँगी जल्दी लाने की। तो अब देखिए यहाँ पर बिल्कुल ये रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हम पैड लगाएंगे, वो किस तरीके से लगाएंगे ये आप देखो। तो यहाँ पर हमें निशान पहले से लगा करके रखना है, जहाँ पर ऊपर से हम साढ़े नौ और साढ़े दस पर जो निशान लगाते हैं वही वाला। तो अब आपको पैड ऐसे लेना है और इस तरीके से घुमा करके सेंटर में निशान लगा देना है इसके, ठीक है। ऐसे सेंटर में लगा करके ना बिल्कुल आपका एक्यूरेट आएगा, इधर उधर नहीं होगा। तो जो निशान हमने यहाँ पर लगाया हुआ है पहले से आप लगा के रखे ब्लाउज़ में, ठीक है, ऊपर से जो हम साढ़े दस पर लगाते हैं वो वाला निशान। अब वहाँ से हम इस तरीके से, केवल मैं तो देखो इसी तरीके से सिलाई करती हूँ, केवल आपको क्रॉस में या प्लस जैसे हम बनाते हैं इस तरीके से आपको सिलाई लगा देनी है। ये ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है। कुछ लोग पूरे में भी सिलाई लगाते हैं या गोल भी करके सिलाई लगाते हैं, मैं इस तरह से नहीं लगाती हूँ। आप इस तरीके से बना करके देखें, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है ये और ईजी भी रहता है। तो आपको तीन से चार सिलाई अच्छे से पक्की करके यहाँ पर लगा देनी है। तो ये देखो इस तरीके से कुछ हो जाएगा और फिर ये आप देखोगे ऐसे हमारा यहाँ पर पैड रख करके बिल्कुल तैयार हो जाएगा। तो सेंटर से कुछ इस तरीके से है, ये देखो। तो ये देखिए एक साइड मैंने सिलाई कर दी है, अब दूसरी साइड में मैं सिलाई करके दिखाऊंगा। और ये कप आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे। आपका जो भी चेस्ट साइज़ होगा आपको उसके अकॉर्डिंग ये लेना होता है। थर्टी टू साइज़ और थर्टी टू का आपको यहाँ पे लेना है।
और बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे, आप वहाँ पर पैड खरीद सकते हो, अलग अलग कलर में भी ये आते हैं। तो यहाँ पे मेन मैंने सेंटर में निशान लगा दिया। अभी सेंटर को हम सेंटर से ऐसे मिलाएंगे और इसमें आप कच्ची जो सुई है, सुई से कच्चा धागा भी आप इसमें लगा सकते हो ताकि इधर उधर ना हिले। मैं सीधा ही इसे मशीन के नीचे रख करके सिलाई कर दूंगी। और अगर आप बिगनर हो तो आपको क्या करना है, इसमें आप सुई धागे से कच्चा इसमें टाँका लगा दें ताकि ये इधर उधर ना हिले और आपको सिलाई करने में आसानी रहे। ठीक है, ये बहुत अच्छा तरीका है। और पूरे में सिलाई लगाने से अच्छा है कि आप सिंपल बीच में सिलाई लगा दें दो से तीन बार पक्की करके, तो वो भी बहुत कंफर्टेबल रहता है। ठीक है, तो मैं इसी तरीके से करती हूँ, आप इस तरीके से बना करके देखें और बहुत आसान है। और जब आप डीप नेक बनाते हो blouse में, सूट में, किसी में भी, और तब आप चाहते हो कि किसी भी तरह की आपको कोई प्रॉब्लम ना आए, स्ट्रेप वगैरह ब्रा की ना दिखे, तो उसके लिए बेस्ट है कि आप पैड लगा लें और टेंशन फ्री हो जाए। फिर आप जितना भी डीप नेक बनाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है और इस तरीके से दिखाई देगा। बाकी हम नीचे से अब सिलाई कर लेंगे। ठीक है, तो नीचे मैं यहाँ पे पिन लगा दूँगी। आपको इस तरह की पिन ज़रूर ख़रीदनी चाहिए, बहुत यूज़फुल होने वाली है stitching में। और कच्ची सिलाई लगाने से हम बच जाते हैं अगर आपके पास इस तरह की पिन होती है तो। तो पैड हमारे लग कर के रेडी हो गए हैं। अब हम नीचे सिलाई लगा लेंगे, बाकी की हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे और हमारा blouse बन कर के तैयार हो जाएगा। और ये आपको तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करना और like करना, शेयर करना। और कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं सबका रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। और ये देखिए कितना अच्छे से फिनिशिंग के साथ बन कर के आया है। तो मैं बाकी के फिटिंग के निशान लगा लेती हूँ और फिर आपको इसे रेडी करके दिखाऊंगी। और इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ लेना मुझे। तो यहाँ पर मैंने फिटिंग के निशान लगा लिए हैं नीचे की साइड से। अब मैं इस तरीके से अलग से पट्टी मैंने कट की है, ये जो अस्तर वाले कपड़े से बची थी, नीचे की साइड मैंने पट्टी लगा दी है। और अब साइड वाली सिलाई मैं लगा दूंगी। नीचे से मैंने रेडी कर लिया, अब साइड से तो फिटिंग की सिलाई भी मैं यहाँ पर लगा दूंगी। और बैक नेक जो है इसका वो मैंने ओरेप पट्टी से बनाया है, फ्रंट नेक मैंने यहाँ बुकरम से बनाया है। बुकरम वाला नेक कैसे बनाते हैं इसकी वीडियो आपको मिल जाएगी और अभी मैंने रिसेंटली ही अपलोड की है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको उसका लिंक दे दूँगी, आप देख लेना। और बुकरम से नेक कैसे बनाते हैं बहुत ही आसान तरीका है, आप ज़रूर देखना। और ये देखो हमारा blouse बन करके रेडी हो गया, बहुत ही ब्यूटीफुल blouse बना है। और इसका डीप नेक था इसलिए मैंने इसमें पैड लगाए हैं और बहुत प्यारा ये blouse बन करके रेडी हुआ है। और ये सिलाई मैं निकाल दूँगी और इसमें तुरपाई कर दूँगी। फाइनल लुक हमारा ये देखो रेडी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना।